साउथ दिल्ली के एक कलब में शो करने आये सिंगर यो यो हनी सिंग के साथ कथे तौर पर बद सलूकी और हाथपाई की गई 27 मार्च को साउथ दिल्ली के एक कलब में सिंगर हो यो यो हनी सिंग के साथ कथे तौर पर मारपीट किये जाने के बाद चार से पांच अग्यात लोगों ने ग्रुप के खिलाफ एक शिकायत दर्च की गई इस शिकायत के अधार पर दिल्ली पुलिस ने अब F.I.R. दर्च कर ली है दिल्ली पुलिस ने यो यो हनी सिंग और उनके वकील इशान मुखर जी को कायद के बाद प्राचमी की धर्च की है पुलिस ने बताया कि घटना 27 मर्च को साउड एक्स्टेंशन स्कूल कलब में हुई थी प्राटमी की के अनुसार यो यो हनी सिंग 26-27 मार्च की दर्याम्यानी रात को कलब में पफॉर्म करने आये थे तभी 27 मार्च को रात को शो के दरान 4-5 लोगों का एक समू जबरन स्टेज पर चड़ गया और कलाकारों के साथ धक्का मुखी शुरू कर दी F.I.R. में कहा गया है 4-5 लोगों ने स्टेज पर दुर व्यव्यार करना शुरू कर दिया और शो को बादित कर दिया भरे शो में उन्होंने बीर की बोतले दिखाई और कलाकारों के साथ धक्का मुखी की और मंच सेंध धकेल दिया उसके बाद चेक शर्ट में एक व्यक्ती ने मेरा यो यो हनी सिंग का हाथ पकड़ा और मुझे आगे की और खीचने लगा मैं इसे बचने की कोशिश कर रहा था लेकिन भैस शक्स मुझे चुनौती दे रहा और धमकाता रहा मैंने ये भी देखा कि इसके पास शर्ट लाल शर्ट में एक अन्य व्यक्ती वीडियो बना रहा था और कह रहा था भगा दिया हनी सिंग